अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। ये बिल्कुल फ्री है और मेरी आने वाली तमाम वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएंगी। तो आज की वीडियो है जी इन हाँ, magnetic eyelashes के बारे में। इनको मैंने बाय किया था और मैं आज आपके सामने इनको यूज़ करूँगी और इसका रिव्यू दूँगी और आपको बताऊँगी कि ये कैसी हैं, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही हैं magnetic eyelashes. तो मैंने सोचा कि मैं भी ट्राई कर लेती हूँ कि ये कैसी होती हैं। पैकिंग रिमूव करने के बाद ये हैं और इस पे इन्होंने बॉक्स के ऊपर ही इसकी टिप्स बताई हुई हैं, how to use, आपने इसको यूज़ कैसे करना है, how how to remove. हम थोड़ा सा इसको गो थ्रू कर लेते हैं। टिप्स में उन्होंने बोला हुआ है कि एलर्जी वगैरह ना हो, आप लोग पहले पैच टेस्ट कर लें, क्योंकि इसके अंदर जो है वो लाइनर, magnetic लाइनर मौजूद है और साथ ही eyelashes हैं। पहले आप लाइनर अप्लाई करेंगे, जब लाइनर बिल्कुल ड्राई हो जाएगा उसके बाद आप eyelashes रखें और वो चिपक जाएंगी, तो कोई भी जो है वो आपको मुश्किल नहीं होगी। आई eyelashes कैसे लगाएं, ट्यूज़र से नहीं पकड़े जा रही, इसका इक्विपमेंट एक होता है वो उससे भी पकड़ा नहीं जा रहा, eyelashes टिक नहीं रही, इस कोने से बाहर है, उस कोने से बाहर है, मेकअप सारा रेडी है। तो उन सब चीज़ों से बचने के लिए ये जो है वो नई चीज़ आई है मार्केट में, तो ये है जी magnetic eyelashes. तो यूज़ कैसे करना है, उन्होंने बोला कि बस आप आईलाइनर जो है वो ड्रॉ करें और उसको पूरा जो है वो ड्राई होने दें एंड then अपनी eyelashes को उसके ऊपर रखें तो वो लग जाएगी, ठीक है। अब आपने रिमूव इसको कैसे करना है, जब आप एक दफ़ा इसको लगा लेंगे तो उन्होंने बोला कि रिमूव करें, मेकअप रिमूवर कॉटन पैड के ऊपर लगा के इनफ मेकअप रिमूवर, यानी कि बहुत थोड़ा ज़्यादा मेकअप रिमूवर लगाकर आप इसको अपनी कॉटन पैड को अपनी आंख के ऊपर रखें and cover the pad onto your eyelashes, slightly press and tap to make the liquid makeup remover spread equally. तो जैसे आप जब उसको रखेंगे तो मेक श्योर करें कि वो सारा जो है मेकअप रिमूवर वो लग जाए जहाँ जहाँ आपने आईलाइनर लगाया हुआ है। Wait a minute and then get eyelashes off. तो सेकंड वेट करें और देन अपनी eyelashes को स्लाइटली सॉफ्ट हैंड के साथ आप उतार सकते हैं। Clean your eyelid and false eyelashes, reuse it next time. आप इनको रीयूज़ भी कर सकते हैं। अब हम इसका बॉक्स खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें ओह ये देखें, एक ये जो है वो magnetic लाइनर है, eyelashes ट्यूज़र है और थ्री डिफरेंट टाइप्स की eyelashes है। इसमें भी बहुत ज़्यादा टाइप्स जो हैं वो आपको आती हैं मार्केट में हैं, तो आप अपनी आइज़ के अकॉर्डिंग जो है वो इनको ऑर्डर कर सकते हैं और ले सकते हैं, ठीक है। अब हम सबसे पहले जो है वो आईलाइनर को निकालते हैं, शेक करते हैं थर्टी सेकेंड, अच्छे से शेक करें।
एनीवे ये किसी ब्रांड की नहीं है, ये नॉर्मल जो है वो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था, कोई ब्रांड नेम नहीं है इनका। तो अगर ये अच्छी लगी तो फिर आप लोग, यानी कि अगर आपको भी अच्छी लगे तो फिर आप जो है वो ब्रांड जो है वो बाय करना आ, सही रहता है। तो इसको हमने कर लिया शेक, इसका हम लेते हैं ट्यूज़र निकाल और यहाँ पे ले लेते हैं एक मिरर। आईलाइनर को शेक कर लेने के बाद मैंने ले लिया है मिरर। अब हम अप्लाई करते हैं लाइनर अपनी आईज़ के ऊपर। इसका ब्रश देखें, बहुत ही जो है वो अच्छा। मैंने लाइनर अप्लाई कर लिया। अब मैं इसको ड्राई होने को वेट करती हूँ। गुड रिजल्ट्स के लिए आपने पहले जब लाइनर अप्लाई कर लेना है तो उसको अच्छे से ड्राई होने देना है एंड then आपने लैशेज़ अप्लाई करनी है। लाइनर को कर देते हैं बंद ताकि ये, अब हम इस वाले जो लाइनर हमने अपनी आईज़ पे अप्लाई किया है, मैंने ऑफ द कैमरा जो है सेकंड आई पे भी अप्लाई कर लिया है। इसको अच्छे से हम ड्राई होने देंगे और देन eyelashes अप्लाई करेंगे। तो मैं इसको ड्राई होने का वेट करती हूँ। इनर कॉर्नर से आउटर कॉर्नर तक मैंने अपनी आईज़ को जो है वो कवर कर दिया इस आईलाइनर से। ये magnetic eyeliner है। तो अब हम इसका ड्राई होने को वेट करते हैं। मैं इस बॉक्स से ही जो है वो हल्का सा हवा दे के अपना आईलाइनर जो है वो ड्राई कर रही हूँ। गुड रिजल्ट्स के लिए आपको आईलाइनर को ड्राई करके करना बहुत ज़रूरी है before apply the eyelashes. So yeah मैं ड्राई कर लेती हूँ उसको पूरा। लाइनर जो है वो ड्राई हो चुका है। अब इन eyelashes को देख लेते हैं। मैं इसमें से अप्लाई करूँगी थर्ड वन, ये वाली। इसको उतार लेते हैं और आप ये देखें नीचे इसकी अपनी magnetic स्ट्रिप लगी हुई है जिससे ये magnetic eyelashes जुड़ी हुई हैं बॉक्स के साथ। अब हम इसको अप्लाई कर लेते हैं। लैश को पकड़ा, मैं इसका ट्यूज़र यूज़ नहीं करी, मैं हाथों से ही जो है इसको फिंगर्स की हेल्प से लगाऊंगी। मिडल से आपने आईलैश को पकड़ा और अपनी आंख को किया बंद और आराम से अपनी आईज़ के ऊपर रख दिया इसको। आउटर कॉर्नर को अटैच किया एंड देन इनर कॉर्नर को अटैच किया। ये देखें कितनी आसानी से जो है वो आपकी eyelashes वो लग गई हैं। ये देखें, जस्ट मैं दूसरी भी अप्लाई करती हूँ। राइट हैंड साइड की अप्लाई कर लिया, अब हम लेफ़्ट हैंड साइड अप्लाई कर लेते हैं। आईलैश को ले लिया, मिडल से पकड़ा और आंख को आराम से बंद किया, लैश को रखा, मिडल से अटैच किया, पहले आउटर कॉर्नर अटैच किया एंड then inner corner. आप चाहें तो इसका वो भी ले सकते हैं ट्यूज़र, ये जो उन्होंने साथ दिया हुआ है। मुझे ये थोड़ा सा इसको जो है वो यूज़ करना ठीक नहीं लगता। कितनी आसानी से जो है वो eyelashes अप्लाई हो चुकी हुई हैं और बिल्कुल भी बहुत ही लाइट है ये, और बिल्कुल भी जो है वो आपको मतलब बहुत हैवी फील नहीं हो रहा कि आपने eyelashes कैरी की हुई हैं बहुत हैवी या कुछ भी कैरी किया हुआ है। ये देखें, बिल्कुल आसानी से जो है ये eyelashes अटैच हो गई हैं। पहले मैंने लिक्विड लाइनर लगाया, उसको magnetic लाइनर, उसको ड्राई होने दिया, उसके बाद आराम से लैश को रखा, मिडल से प्रेस किया हल्का सा ऐसे, और आउटर कॉर्नर अटैच किया और इनर कॉर्नर अटैच किया। इन eyelashes की मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी है कि ये जो है बिल्कुल रीयूजेबल है। लाइक दूसरी eyelashes जैसे आप ग्लू अप्लाई कर करके वो इतनी, मतलब अगर आप तीन चार दफ़ा अप्लाई करें तो वो आपको फेंकनी पड़ती है और फिर नई लेनी पड़ती है, क्योंकि उनके ऊपर जो है वो ग्लू सूख सूख के जो है वो उसके बाद फिर वो यूज़ के काबिल नहीं रहती। तो ये जो magnetic eyelashes हैं ये आप दोबारा भी यूज़ कर सकते हैं, जितनी मर्ज़ी टाइम आप चाहे इनको यूज़ कर सकते हैं। तो ये थी जी magnetic eyelashes, मुझे तो बहुत पसंद आई हैं, बहुत ही आसानी से लग जाती हैं और मज़े की बात है हिल भी नहीं रही अपनी जगह से, बिल्कुल भी नहीं हिली। ये देखें, तो magnetic eyelashes अगर आप लोग लेने का सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आप लोग लें, क्योंकि मुझे eyelashes लगाना बहुत मुश्किल लगता है। लाइक <laughs> आप शायद कह लें कि इसी वजह से मैं अपने मेकअप ट्यूटोरियल्स या किसी फंक्शन में eyelashes अप्लाई नहीं करती थी। एंड then मैंने ये देखा कि magnetic eyelashes जो हैं वो बहुत ज़्यादा इन हो रही हैं, तो मैंने सोचा कि मैं भी मंगवाती हूँ और ट्राई करती हूँ उनको, और वाकई ये बहुत अच्छी हैं, मुझे बहुत पसंद आई हैं ये। तो यस, अब से मैं मैं भी eyelashes यूज़ कर सकती हूँ, magnetic eyelashes. तो ये था जी छोटा सा रिव्यू और यूज़ eyelashes का, और उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी।